डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको six class NCERT maths exercise 1.3 complete करवाऊंगा। इससे पहले हम दो एक्सरसाइज कंप्लीट कर चुके हैं फर्स्ट चैप्टर की 1.1 और 1.2। उसको आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं या फिर यहाँ पे आपको ऊपर लिंक मिल जाएगा तो उस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस एक्सरसाइज का जो मेन मोटिव है, मेन इसमें बेसिक्स है, वो है जनरल रूल से एस्टिमेट करना है हमें, ठीक है। एस्टिमेट मतलब अंदाजा लगाना है, फुल कैलकुलेशन हमें नहीं करनी है। बिल्कुल ही सिंपल एक्सरसाइज है, हर एक मीनिंग का, हर एक वर्ड का मीनिंग समझते हुए चलेंगे। फर्स्ट है 730 प्लस 998। तो करना क्या है, estimate each of the following using general rule. तो हमें एस्टिमेट इनको करना है, तो कैसे करेंगे एस्टिमेट? सबसे पहले हमें जो हमारा फर्स्ट नंबर है वो देखना है 730। अब 730 जो है वो आता है 700 और 800 के बीच में, ठीक है, इन दोनों के बीच में आता है। तो हमें ये देखना है कि ये किसके ज्यादा नजदीक है, ठीक है, किसके ज्यादा नजदीक है, 700 के नजदीक है या 800 के नजदीक है। जैसे 730 जो है वो हाफ होता है 750, इससे कम है, तो मतलब ये 700 के ज्यादा नजदीक है। जिसके दोनों में से ज्यादा नजदीक होगा वो हमें एस्टिमेट ले लेना है, ठीक है। ऐसे ही 998 जो है वो आता है 900 और 1000 के बीच में, ठीक है। तो किसके ज्यादा नजदीक है, 998 जो है वो 1000 के ज्यादा नजदीक है, तो हम यहां लिखेंगे 1000। तो 700 प्लस 1000 कितना हो जाएगा, 1700, ठीक है। सिंपल है ना बिल्कुल। इस तरह से आपको नेक्स्ट को हम करते हैं। नेक्स्ट वाले में देखिए फिर से हमारे पास क्या गिवन है कि 796। अब 796 किसके बीच में आएगा, 700 और 800 के बीच में। अब ये किसके ज्यादा नजदीक है, 796 800 के ज्यादा नजदीक है, तो हम यहां पे लिख देंगे इसमें 800, ठीक है। बात समझ आ रही है ना। माइनस यहां पे है 300 और 400 के बीच में, और स्टेटमेंट क्या है 314, 314 जो है हाफ से कम है, तो 300 के ज्यादा नजदीक है ये वैल्यू बजाय कि 400 के, तो यहां पे आप लेंगे 300, ठीक है। तो 800 प्लस 300 1100, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं सी पार्ट में 12,904। अब ये स्टेटमेंट जो है वो आती है 12,000 और 13,000 के बीच में, ठीक है, 12,000 और 13,000 के बीच में ये स्टेटमेंट आती है। अब आप देखें ये किसके ज्यादा नजदीक है, तो किसके ज्यादा नजदीक है, ये 13,000 के ज्यादा नजदीक है। क्यों है? क्योंकि 1200 सॉरी 12,500 इसका सेंटर बनना था, ठीक है। हाफ इनके बीच का क्या बनना था, 12,500। 500 से ये वैल्यू जो है वो ज्यादा है, तो आपको क्या करना है, इसको 13,000 की रेंज में लेना है। तो फर्स्ट तो लिख देंगे हम 13,000। नेक्स्ट आप देखें 2,888, तो ये स्टेटमेंट किन के बीच में आएगी, ये आएगी 2,000 और 3,000 के बीच में। अब किसके ज्यादा नजदीक है, ये हाफ से ज्यादा है तो 3,000 के ज्यादा नजदीक है, इसलिए हम यहां पे लेंगे 3,000। तो 13,000 प्लस 3,000 कितने थाउजेंड हो गए, 16,000, ठीक है। इस तरह से आपको इनका एस्टिमेट लगाना है। लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास 18,292, तो इनका एस्टिमेट देखते हैं कितना बनेगा। ये है 28,000, ठीक है। तो ये किस किस के बीच में आएगा, 28,000 और एक इससे नेक्स्ट क्या होगा, 29,000, ठीक है। इनके बीच में ये स्टेटमेंट आती है। अब आप देखें 28,292 है, तो ये किसके ज्यादा नजदीक है दोनों में से, ये वर्ड जिसको एस्टिमेट करना हो 28 और 29 लिया हमने, तो अगला वर्ड जो है वो देखो यहां पे आना चाहिए 500, तो 500 से कम हो तो फर्स्ट वाले में, 5 से ज्यादा हो तो नेक्स्ट वाले में, ठीक है। तो अब ये स्टेटमेंट जो है 5 से कम है 2 और पूरी स्टेटमेंट 500 से कम है, तो इसको 28,000 की रेंज में रखेंगे हम। तो यहां लेंगे हम 28,000 माइनस यहां पे है 21,496, तो ये स्टेटमेंट आती है 21,000 और 22,000 के बीच में। अब किसके ज्यादा नजदीक है, 4 है यहाँ पे, 5 से कम है ना, तो ये फर्स्ट वाले को लेंगे हम 21,000। अब माइनस कर दिए 28 में से 21, 7,000 इसका आंसर है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स ये था आपका फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं सेकेंड क्वेश्चन है second, give a rough estimate. और इससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा फर्स्ट क्वेश्चन में एक लाइन और लिखी हुई थी कि जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया है उस तरह के आप 10 पेयर और बनाएं और उसको सॉल्व करें, ठीक है। तो वो अगर आप बना सकते हैं जैसी आपकी फर्स्ट की स्टेटमेंट्स थी तो उस तरह के आप कोई भी 10 जो है इस तरह से स्टेटमेंट बना के उसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए करते हैं second, give a rough estimate by rounding off to nearest 100। अब इस लाइन का क्या मतलब है कि हमें जो है हंड्रेड्स जो प्लेस होता है उसको हमें राउंड ऑफ करना है, ठीक है। फिर हमें उसका एस्टिमेट देना है सिर्फ 100 प्लेस को, ये आपको, आपको ध्यान रखना है। And also closer estimate by rounding off to nearest tens, और फिर हमें इसी स्टेटमेंट का क्लोजर एस्टिमेट एक और देना है टेंस को राउंड ऑफ करके, ठीक है। तो मतलब हर एक क्वेश्चन के दो दो आंसर बनने वाले हैं यहाँ पे। फर्स्ट हम लेते हैं नियरेस्ट 100, फॉर नियरेस्ट 100, नियरेस्ट हंड्रेड के लिए क्या बनेगा आंसर, तो उसके लिए आप देखें यहां पे है 439, तो 439 है, 100 प्लेस है ये वाला, ठीक है, यहां पे है 100 प्लेस। तो क्या करेंगे हम, इससे तुरंत नेक्स्ट वाला नंबर जो है वो हमें देखना है। अब यहां पर अगर 5 से कम होगा, मतलब क्या है कि ये जो नंबर बनेगा यहां पे अगर 50 से कम है, 50 से कम है तो हमें यही लेना है 400। अगर हमें यहां पर 50 से ज्यादा नंबर मिल रहा है तो हमें इसको एक बढ़ा के लेना है, दैट मीन्स 500। तो यहां पे 439 है, तो ये वाली स्टेटमेंट 50 से कम है तो हम लेंगे 400 एज इट इज, ठीक है। फिर हम लेंगे प्लस 334 है, ठीक है, तो यहां पे ये जो प्लेस है वो 50 से कम है, इसीलिए हम लेंगे 300 एज इट इज, ठीक है। फिर आप देखिए यहां पर हमें 100 प्लेस को देखना है, ये नहीं देखना कि यहां पे 4000 हम बना दें, ऐसा नहीं। 100 प्लेस है ये वाला, तो इससे आगे ये हमें देखना है कि ये नंबर जो है वो 50 से कम है, तो हम 43 को 43 रखेंगे और साथ में लगा देंगे दो जीरो। अब हमें इन सबको कर देना है प्लस, तो देखो 400 प्लस 300 700 प्लस 300 1000, तो 5000 इसका आंसर आएगा, ठीक है। फर्स्ट आंसर तो बन गया इसका 5000 नियरेस्ट 100 के लिए, ठीक है। अब हमें क्या करना है, by rounding off nearest tens, तो हमें नियरेस्ट टेंस को राउंड ऑफ करना है। तो अब हम क्या करेंगे, हम जो है यहां पर अब हम फोकस करेंगे इस डिजिट पे, इससे तुरंत नेक्स्ट वाला जो नंबर है वो 5 से कम है या ज्यादा है, ये हमें देखना है। अब आप देखें यहां पे 3 है, तो 43 को तो एज इट इज रखना है, लेकिन यहां से आपने इस नंबर को देखना है, ये नंबर 5 से ज्यादा आ रहा है तो आपने इसमें एक प्लस कर देना है। 43 था तो हम लेंगे 44 और इस प्लेस की जगह लेनी होती है 0, तो 440 आ जाएगा, ठीक है। 439 था, 440 के ज्यादा नजदीक है ये, इसलिए 440 प्लस यहां पे आप देखें यहां 3 है, 3 से तुरंत नेक्स्ट यूनिट डिजिट, क्योंकि अगर टेंस को राउंड ऑफ करना है तो टेंस वाला प्लेस ये है, तो इससे नेक्स्ट वाले को हमें देखना होता है, तो ये 5 से कम है इसलिए हम इसको 330 ही रखेंगे। ये नंबर जो है 334 वो 330 के ज्यादा नजदीक आता है, ठीक है। अब आप देखें प्लस यहां पे टेंस प्लेस ये है, इससे तुरंत नेक्स्ट कौन है 7, जो कि 5 से ज्यादा है, तो हम क्या करेंगे, हम इसको इधर एक बढ़ा देंगे, ये 17 है तो यहां पे लेंगे हम 20, 4 3 2 0, ठीक है। बात समझ आई। टेंस प्लेस को अगर राउंड ऑफ करना है तो इससे नेक्स्ट वाले को 0 बना देना है, लेकिन उससे पहले इसको देखना है कि क्या ये 5 से कम है या ज्यादा है। अगर 5 से ज्यादा है तो आपने क्या करना है, इसको एक इंक्रीज करके लिखना है। तो ये हमारी स्टेटमेंट बन चुकी है। अब हमें इन सबको करना है प्लस, ठीक है। तो एक्स्ट्रा कितना आएगा, 40 प्लस 30 70 प्लस 20 90, तो 5090 इसका आंसर बनेगा। तो दो आंसर बनेंगे फर्स्ट क्वेश्चन के, 5000 एंड 5090।
नेक्स्ट हम देखते हैं हम बी वाला पार्ट, इसको रब कर देते हैं। अगर आपको कुछ ना समझ आए तो आप वीडियो को दोबारा पीछे करके दोबारा से उसको चेक कर सकते हैं। तो हम फर्स्ट लिखेंगे फॉर, फर्स्ट क्या था, नियरेस्ट हंड्रेड, तो यहाँ पे शॉर्ट में लिख देता हूँ, आपने फुल लिखना है, फॉर नियरेस्ट हंड्रेड। नियरेस्ट हंड्रेड के लिए हंड्रेड प्लेस है ये, ठीक है, यहाँ पे है हंड्रेड प्लेस, तो इससे आगे जो है ये वाली जो स्टेटमेंट है, ये वाली स्टेटमेंट फिफ्टी से अगर कम है तो हमें इसको सेम रखना है, अगर फिफ्टी से ज्यादा है तो इसको वन इंक्रीज करके लेना है। तो यहां पर देखें फिफ्टी से कम है तो बाकी सारी स्टेटमेंट सेम रहेगी, वन जीरो एट सेवन, ये वाली जो स्टेटमेंट है इसको हमें जीरो जीरो कर देना है, मतलब सेवन हंड्रेड थर्टी फोर जो है वो सेवन हंड्रेड के ज्यादा नजदीक है एट हंड्रेड की बजाय। माइनस यहां पे हंड्रेड प्लेस है ये वाला, तो इसके आगे है नाइनटी नाइन जो कि फिफ्टी से ज्यादा है, फिफ्टी से ज्यादा है तो इसको एक इंक्रीज कर देना है, बाकी स्टेटमेंट सेम फोर सेवन सिक्स हंड्रेड, ठीक है, बात समझ आ रही है। अब इसको हम करेंगे माइनस तो ये आ जाएगा सिक्स वन वन जीरो जीरो, ठीक है। तो ये आंसर किसके लिए आया है, फॉर नियरेस्ट हंड्रेड के लिए। अब हम जो करेंगे हम आगे तो वो होगा for nearest tens. Nearest tens के लिए क्या होगा, अब आप देखें नियरेस्ट टेंस के लिए टेंस प्लेस है ये, ठीक है, तो इससे तुरंत नेक्स्ट जो है ये वाला नंबर, क्या ये फाइव से ज्यादा है? नहीं, ये फाइव से कम है, तो बाकी स्टेटमेंट तो लिखो as it is one zero eight seven three और जीरो, यहां पे थर्टी के ज्यादा नजदीक है इसलिए हमने थर्टी ले लिया। माइनस यहां पे क्या करना है आपको, ये वाला प्लेस जो है टेंस है, इससे तुरंत नेक्स्ट ये फाइव से ज्यादा है तो इसको एक बढ़ा दो। अब यहां पे प्लस वन करोगे तो ये जो है पूरी स्टेटमेंट फिफ्टी नाइन के बजाय हो जाएगी सिक्सटी, तो ये आ जाएगा फोर सेवन सिक्स जीरो जीरो, ठीक है, सिक्स हंड्रेड बन जाएगा। अब हम इसको क्या कर देंगे, माइनस, ठीक है, तो माइनस करेंगे आप तो ये आ जाएगा सिक्स वन वन थ्री जीरो, ठीक है, sixty one thousand one hundred thirty, ठीक है, तो ये था आपका बी पार्ट। अब आते हैं सी पार्ट पे, सेम वे में फॉर नियरेस्ट हंड्रेड, नियरेस्ट हंड्रेड के लिए आप देखें नियरेस्ट हंड्रेड, ये वाला हंड्रेड प्लेस है, इससे तुरंत नेक्स्ट जो है वो फिफ्टी से कम है, तो हम यहां पे लेंगे एट थ्री हंड्रेड, ठीक है, फिर माइनस में फोर है, यहां पे है नाइनटी वन, अब नाइन है फाइव से ज्यादा, मतलब नाइनटी वन है फिफ्टी से ज्यादा, तो हम इसको एक इंक्रीज करेंगे फाइव हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा ये एटी थ्री हंड्रेड में फाइव हंड्रेड को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा सेवेंटी एट हंड्रेड, ठीक है, सेवेंटी एट हंड्रेड यहां पे आ गया। फिर नेक्स्ट हमारा काम होगा फॉर नियरेस्ट टेंस, फॉर इसको यहां लिख देते हैं एक बार, फॉर नियरेस्ट टेंस। अब नियरेस्ट टेंस के लिए टेंस प्लेस है ये, तो इससे बाद जो है वो फाइव आ रहा है, एग्जैक्ट फाइव। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपकी यहाँ पे मर्जी है, आप इसे एक इंक्रीज करके लीजिए या फिर एक डिक्रीज करके लीजिए। तो हम इसको इंक्रीज ही रखते हैं, तो ये आ जाएगा eight three two sorry three zero. फिर हमें माइनस करना है, ठीक है। तो माइनस कितना करना है, देखो यहाँ पे टेंस प्लेस है ये और ये है यूनिट प्लेस, तो इसको हम क्या करेंगे, वन है फाइव से कम तो इसको हम नाइन्टी ही रखेंगे, तो ये आ जाएगा फोर हंड्रेड नाइन्टी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको करना है माइनस, तो माइनस करते हैं जीरो में से जीरो जीरो, थर्टीन में से नाइन फोर, ठीक है, यहां बचेगा ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फोर एट और सेवन, तो ये आपका आंसर है four nearest tens. Last question करते हैं, इसमें देखो four nearest hundred, nearest hundred के लिए आपका हंड्रेड प्लेस है ये, तो उसके बाद यहां पर आप देखें फोर्टी एट है, तो ये फिफ्टी से कम है, फिफ्टी से कम है तो आपने क्या ले लेना है, फिफ्टी से कम के लिए इसी आगे स्टेटमेंट सेम four eight nine three hundred हो जाएगा यहाँ पे, फिर माइनस में हंड्रेड प्लेस ये है, इससे आगे ये फिफ्टी से ज्यादा है तो एक इंक्रीज करके लीजिए इसको फोर एट, यहां पे आ जाएगा फोर हंड्रेड। अब इनको आपने कर देना है माइनस, तो लास्ट वाले का माइनस करेंगे तो आ जाएगा four four zero nine hundred, ठीक है, तो ये आ जाएगा इसका आंसर। फिर हम देखते हैं कि नियरेस्ट टेंस के लिए क्या बनेगा, फॉर नियरेस्ट टेंस। अब नियरेस्ट टेंस के लिए आप देखें, नियरेस्ट टेंस के लिए जो टेंस प्लेस है वो कहां पे है, टेंस प्लेस है यहां पे, इससे तुरंत नेक्स्ट जो है वो फाइव से क्या है, फाइव से क्या है ज्यादा, तो इसको हम नेक्स्ट वाले में लेंगे तो ये बन जाएगा four eight nine three five zero. फिर माइनस करना है हमें, तो यहां पर भी सेम देखिए टेंस प्लेस ये है, इससे अगले वाला फाइव है, तो इसको नेक्स्ट में लेते हैं हम four eight three seven zero. अब इसको माइनस कर देते हैं तो ये आ जाएगा four four zero nine eight zero, ठीक है। तो ये था आपका सेकंड क्वेश्चन, इसको आपने इस तरह से एस्टिमेट से करना है। नेक्स्ट करते हैं थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, ये लास्ट क्वेश्चन है, estimate the following products using general rule. अब हमें क्या करना है, जनरल रूल से इन प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, इन मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करना है। बिल्कुल ही सिंपल है, फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। इसमें दोनों में आप देखें थ्री थ्री डिजिट्स नंबर है ये, तो हम क्या करेंगे, इसको एस्टिमेट करते हैं इस नंबर को। तो यहां पे देखो आप 50 से ज्यादा है तो एक नंबर एक्स्ट्रा, मतलब क्या है, वैसे हम देखें कि ये नंबर जो है वो 500 और 600 के बीच में आता है, ठीक है, 500 और 600 किसके ज्यादा नजदीक है ये नंबर? हाफ से आगे है तो 600 के ज्यादा नजदीक है, इसलिए हम यहां पे लेंगे 600 मल्टीप्लाई। ये है 161 तो ये आता है 100 और 200 के बीच में, तो ये किसके ज्यादा नजदीक है? हाफ से ज्यादा है तो ये 200 के ज्यादा नजदीक है, इसलिए हम लेंगे इसको 6 टू जा। मल्टीप्लाई करना बिल्कुल सिंपल है, क्या करना है आपने 6 की 2 से कर देनी है 12 और जितनी जीरो है काउंट करके इसके पीछे लिख देनी है 1 2 3 4, 1 2 3 4। तो ये आपका आंसर आ चुका है। आसान है ना, सिंपल है। तो यहां पे देखते हैं, यहां पे 5000 आगे 281 है, यहां पे 491। अब ये देखो आप, ये 5000 और 6000 के बीच में आता है, लेकिन ये नंबर जो है वो 5 से कम है, तो इसलिए इसको हम लेंगे 5000, ठीक है, मल्टीप्लाई में यहां पे देखें 3000 और 4000 के बीच में ये नंबर आता है, लेकिन ये नंबर जो है 4 5 से कम है, मतलब 500 से कम है स्टेटमेंट, तो ये हम लेंगे 3000 एज इट इज। अब इसकी मल्टीप्लाई करना भी बिल्कुल सिंपल है, यहां पे 5 3 जा 15, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, तो ये आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं मैथ्स में, अगर आप पीछे आंसर देखते हैं, बहुत से बच्चों की आदत होती है, तो उसमें यहाँ 175 दे रखा है जो कि यहाँ से नहीं बन सकता है, 5 थ्री जा 15 यही आएगा आपका आंसर। सेम वे में नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे 12 है, तो आप चाहे इसको थाउजेंड्स में राउंड ऑफ कर लीजिए, चाहे तो ट्वेल्व हंड्रेड, ओ सॉरी हंड्रेड्स में कर लीजिए। तो हंड्रेड्स में करके देखते हैं इसको, यहाँ पे आप देखें 12 है और इसके बाद 91, 91 50 से ज़्यादा होता है, तो इसको हम लेंगे एक एक्स्ट्रा थर्टी हंड्रेड, थर्टीन हंड्रेड मल्टीप्लाई, यहाँ 500 है, ये 500 और 600 के बीच में लाई करता है और 600 के ज़्यादा नज़दीक है, इसलिए हम लेंगे 600। अब इसकी मल्टीप्लाई करते हैं, थर्टीन सिक्स जा seventy eight, one two three four, four zero, one two three four, इस तरह से आपको करना है। लास्ट क्वेश्चन आप देखें, ये है 9000 और 10000 के बीच में, ठीक है, ये नंबर आता है 9000 और 10000 के बीच में, ये इससे, इससे तुरंत नेक्स्ट नंबर जो है वो 5 से कम है, तो हम इसको 9000 में ही रखेंगे और मल्टीप्लाई में ये आता है 20 और 30 के बीच में, 30 के ज़्यादा नज़दीक है ना 29, तो हम इसको लेंगे 30। अब आप देखें नाइन थ्री जा twenty seven, one two three four, two three four, तो ये आ गया इसका आंसर। और हर एक क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन हमने इस एक्सरसाइज में देखे हैं और तीनों के लास्ट में लिखा हुआ है make some more example like that, ठीक है। तो कुछ और एग्जाम्पल आपने खुद इसके बनाने हैं और उसको सॉल्व करना है, तो वो आप कोई भी एग्जाम्पल इसमें से ले सकते हैं। जैसे हमने ये नंबर लिया हुआ है तो आप यहाँ पे ले सकते हैं 6283, इस तरह से कोई भी नंबर आप लेके बना सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये थी आपकी आज की वीडियो जिसमें आपने कंप्लीट किया एक्सरसाइज 1.3 को, ठीक है। और ऐसे ही नेक्स्ट हम वीडियोस बनाते रहेंगे आपके लिए, नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है हमारी उसकी, तो आप देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।